स्टेज के माध्यम से Anupama Yadav और शिव कुमार बिक्कू दोनों बोले हैं कि ये अमित का गांव है।
हाँ।
और सही में मतलब कि मुझे क्या पता था कि ऐसा होगा।
हाँ हाँ।
और साढ़े तीन बजे के बाद जब अनुपमा उतर के जाती है, आ, आ, गाड़ी पे जाती है, हाँ हाँ तीन तैंतालीस का बात है लगभग।
हाँ। हाँ, कार्यक्रम स्थल को छोड़ के। हाँ हाँ।
तो मुखिया जी के द्वारा लोगों को बुलाकर और उससे घेरा जाता है, उससे अभद्रता उस्काया गया और उससे अभद्रता किया जाता है Anupama Yadav के साथ।
हाँ। यानी भीड़ को उस्काया गया। हाँ। किसके साथ? अच्छा।
हम जब स्टेज पे से देखते हैं कि साला बहुत भीड़ है उधर, तो हम बिक्कू भैया के लेके उधर गए हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो बिक्कू भैया हम देख रहे हैं कि Anupama Yadav अकेली है, उसका मैनेजर को पीटा गया, वो भी वो पीटा गया, आ, उसका गले का चैन निकाला गया, हाँ गले का चैन निकाला गया।
हाँ। हाँ, Anupama Yadav के मैनेजर को पीटा गया। हाँ। गले का चैन भी निकाल लिया गया।
और के लिए कोई भी भागता है, जान बचाने के लिए वो पहले वो लोग भाग गया।
कोई भी भागता है। हाँ हाँ।
Anupama Yadav अकेले थी और पहला बार देखे कि किसी लड़की के साथ कोई ऐसे कर सकता है।
अच्छा, Anupama Yadav का जो बयान आया। हाँ हाँ। अच्छा, क्या हुआ था, दृश्य बताइएगा उस समय का।
और Anupama Yadav एक Anupama Yadav एक बात बोली कि उससे सबसे ज़्यादा दुख हमको है कि वो वो लोग अभद्रता करने वक्त बोल रहे थे भूमिहार है।
हाँ हाँ। हाँ।
अरे भूमिहार हम हैं, पूरा भूमिहारों का गांव है।
हाँ। हाँ हाँ।
एक जो असली वाला भूमिहार है ना, किसी लड़की के साथ अभद्रता नहीं कर सकता, क्योंकि हम लोग बुद्धिजीवी कहे जाते हैं, शिक्षित कहे जाते हैं, हम लोग से समाज चलता है।
हाँ। हाँ, कभी गलत नहीं करेगा। हाँ हाँ। चलता है, हाँ।
हम लोग हम लोग जनसंख्या में भले कम हैं, लेकिन हम हम लोग के जो हमारे समाज के लोग हैं अच्छे अच्छे पद पे बैठे हुए हैं, आईएएस, आईपीएस, बड़े बड़े अधिकारी हैं हर जगह।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ, बड़े बड़े अधिकारी हैं। हाँ। अभी हमारे साथ नवादा के लाल मगही के सुपरस्टार अमित आशिक है। लगातार चार दिनों से सोशल मीडिया पे देखे होंगे कि एक हंगामा फैला हुआ है पूरे नवादा जिला ही नहीं पूरे बिहार में। कार्यक्रम होता है नवादा जिला के नारो मुरार में और उस जगह पे अमित आशिक भी रहते हैं, Anupama Yadav रहती है, शिव कुमार बिक्कू भी रहते हैं। तीनों के ऊपर एस सी एस टी एक्ट लगा है। भाई साहब, एस सी एस टी एक्ट आखिरकार क्यों लगा, पूरा मामला क्या है, इस विषय में तमाम लोगों में खलबली मचा है। इस विषय को साझा करने के लिए, पूरा मामला को साफ करने के लिए हमारे साथ अमित आशिक कैमरे पे हैं। सारा चीज़ को रूबरू करेंगे। जब तक इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले उस दिन क्या हुआ था, पूरी घटना को बताइएगा।
देखिए, मुखिया जी के द्वारा मुझे कॉल किया जाता है, ये बगल वाला गांव देखिए लाइट जल रहा है जहाँ, वो धनकौल है।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
और वहाँ के एक लड़का से मुझे कॉल किया जाता है कि जो आ, मुखिया जी बात करेंगे कुटरी पंचायत के।
हाँ। हाँ।
तो हम कुटरी पंचायत के मुखिया अंजनी सिंह को जानते थे, अंजनी दादा को, अंजनी दादा को जानते थे, लेकिन वो लगता है अभी नया मुखिया वो बने हैं अभिनव अभिनव जी।
हाँ हाँ। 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 अच्छा।
तो उनके द्वारा मुझ, मुझे बात मुझसे बात किया जाता है, बहुत अच्छे तरीके से वो बतियाते हैं और हम भी उनसे बहुत अच्छे तरीके से बातचीत होता है दोनों का।
हाँ।
बोलते हैं कि अमित जी जो आप मेरे क्षेत्र के हैं, गर्व की बात है, और मुझे प्रोग्राम करवाना है जो आप और Anupama Yadav और शिव कुमार बिक्कू जो हम आपसे मिलना चाहते हैं, जो Anupama Yadav से मेरा बात हो रहा है, लेकिन आप अपने माध्यम से कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा।
हाँ। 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 कार्यक्रम को लेकर।
हाँ, तो हम बोले ठीक है भैया, मेरा सौभाग्य है कि आप मुझे मौका दे रहे हैं, तो आप ऐसा कीजिए कि मिल लीजिए।
हाँ। हाँ।
तो बोले कि आप कहाँ हैं?
हाँ।
हम बोले पटना में हैं।
हाँ।
तो ठीक है अमित जी हम कल आते हैं।
हाँ।
लेकिन वो मुख बिहान के मुखिया जी नहीं आए उनके।
उस उस रात क्या हुआ बताइए ना, जिस रात Anupama Yadav आपके और शिव कुमार बिक्कू।
हाँ वही तो हम बता रहे हैं शुरू से, मुखिया जी नहीं आए, लेकिन मुखिया जी के गांव से दस लोग आए।
हाँ। हाँ।
आए तो हम अब पटना में अगर गांव तरफ से लोग चल के चल जाए वारिसलीगंज से तो लगता है कि अपना भाई आ गया है, अपना क्षेत्र अपना घर का आ गया, अपना भाई आ गया, अपना गोतिया आ गया है।
हाँ। अपना घर का क्षेत्र का कोई आया। हाँ। हाँ।
जो भी मेरे से बना इज्जत पानी सब लोग का किए पूरा अच्छा से खिलाए पिलाए।
हाँ।
और मैं वही वही अपार्टमेंट में ऊपर में बिक्कू भैया रहते हैं, बोला के बातचीत करवा दिए अनुपमा जी से फ़ोन पे डेढ़ लाख।
हाँ। हाँ। सामने करवा दिए।
हाँ हाँ, अनुपमा जी से फ़ोन पे बात करवा दिए, डेढ़ लाख मांगी थी, एक चालीस में डन करवा दिए।
अच्छा। हाँ।
तीनों कलाकार हम लोग इस चौदह को प्रोग्राम करने के लिए वहाँ जाते हैं, हमको उनको उनसे फ़ोन आता है कि आ जाइए।
हाँ। कहाँ कार्यक्रम था आपका?
हाँ ये नारू मुरार।
कहाँ कार्यक्रम था?
हाँ हमको हाँ हमको मुखिया जी से फ़ोन आता है कि अमित बाबू तुम्हारा तो घर का प्रोग्राम है, आपका घर का प्रोग्राम है, थोड़ा सवेरे आ जाओ।
नारू मुरार में चौदह तारीख को। हाँ। हाँ। हाँ।
बस उसी हिसाब से हम आठ बजे वहाँ पहुँच जाते हैं।
आठ बजे आप कार्यक्रम स्थान पे पहुंच गए थे।
हाँ पहुँच जाते हैं और हाँ वहाँ कोई दिक्कत नहीं, सब अच्छे से ट्रीट कर रहे थे।
अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? हाँ। हाँ।
और प्रोग्राम जब स्टार्ट होता है साढ़े नौ बजे स्टार्ट होता है प्रोग्राम म्यूजिशियन से।
हाँ। हाँ।
हम हाँ हम जब गए थे जब गए थे तो विधायिका जी आई हुई थी, माननीय विधायिका श्री अरुणा देवी जी आई हुई थी, वो फीता उत्ता काटने के लिए, उद्घाटन करने के लिए।
सारे कलाकार कितना बजे पहुंचे थे? हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
हम उन लोग से मिले और एक रूम में जाके बैठे।
हाँ।
और उसके बाद साढ़े नौ बजे म्यूजिशियन व्यूजिशियन लगा तो एक भीमलाल यादव का लड़का था, एक गाना गाया।
हाँ। हाँ।
उसके बाद हम चढ़े।
हाँ।
दस बजे Anupama Yadav आ गई थी और साढ़े दस बजे बिक्कू आ गया था, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो सब लोग स्टेज पे आ गए। उस टाइम हम गा ही रहे थे, ग्यारह बजे तक हम गाए।
हाँ।
ग्यारह बजे के बाद ग्यारह से बारह मतलब बिक्कू भैया गाए, बारह से बाद ये अनुपमा गाई, मतलब ठीक है।
हाँ। हाँ।
उसके बाद
कितने बजे तक कार्यक्रम चला था?
काम कार्यक्रम का तीन बज के पैंतालीस मिनट में स्टेज स्टेज से अनुपमा उतरी है।
तीन पैंतालीस में। ये पूरी सच्चाई घटना।
हाँ और हाँ और ये Anupama Yadav पहले भी कही थी कि हम शिव कुमार बिक्कू जी के साथ में डुएट नहीं करेंगे, लेकिन वहाँ पे लोगों का दबाव हुआ और अ, कहने पे दोनों डुएट भी किए, एक बार नहीं दो बार डुएट किए।
हाँ। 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 अच्छा, मंच पे कुछ विवाद हुआ था क्या मंच पे?
हाँ विवाद मंच पे विवाद कुछ नहीं हुआ था।
कुछ नहीं।
विवाद हुआ था कि वो, वो Anupama Yadav डुएट करना नहीं चाहती थी, लेकिन उन लोगों का डिमांड यही था कि डुएट करो डुएट करो, और एक बार नहीं दो बार वो लोग डुएट किए और उस क्रम में बज गया साढ़े साढ़े तीन बज गया, ठीक है।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा, सुबह।
हाँ साढ़े तीन सुबह हो गया। तीन तैंतालीस में Anupama Yadav बिक्कू भैया बोले कि अनुपमा का प्रोग्राम कहीं बाहर है, जो अनुपमा जा रही है।
हाँ। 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 हाँ।
अनुपमा स्टेज से उतर के गई और हम और बिक्कू भैया प्लान बना रहे थे कि अभी हम दोनों चार चार गाना और गाएंगे, छठ पूजा का गाना गा के चार साढ़े चार तक खत्म कर देंगे, क्योंकि अब
हाँ। अच्छा, यानी साढ़े चार तक प्रोग्राम करने का मन था, लेकिन कितना बजे तक चला?
बिल्कुल बिल्कुल अपना अपना क्षेत्र अपना गांव।
चला कितना बजे तक?
स्टेज के माध्यम से Anupama Yadav और शिव कुमार बिक्कू दोनों बोले हैं कि ये अमित का गांव है।
हाँ।
और अ, सही में मतलब कि मुझे क्या पता था कि ऐसा होगा।
हाँ हाँ।
और साढ़े तीन बजे के बाद जब अनुपमा उतर के जाती है, अ, गाड़ी पे जाती है।
हाँ। हाँ, कार्यक्रम स्थल को छोड़ के।
हाँ हाँ हम्म, तीन तैंतालीस का बात है लगभग।
हाँ हाँ।
तो मुखिया जी के द्वारा लोगों को बुलाकर और उससे घेरा जाता है, उससे अभद्रता उस्काया गया और उससे अभद्रता किया जाता है Anupama Yadav के साथ।
हाँ, यानी भीड़ को उस्काया गया। हाँ, किसके साथ? अच्छा।
हम जब स्टेज पे से देखते हैं कि साला बहुत भीड़ है उधर, तो हम बिक्कू भैया के लेके उधर गए हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो बिक्कू भैया हम देख रहे हैं कि Anupama Yadav अकेली है, उसका मैनेजर को पीटा गया, वो भी वो पीटा गया, आ, उसका गले का चैन निकाला गया।
हाँ। हाँ, Anupama Yadav के मैनेजर को पीटा गया। हाँ। गले का चैन भी निकाल लिया गया।
हाँ, गले का चैन निकाला गया।
हाँ।
और ये क्या बोलते हैं इनका नाम, ये, ये शिव कुमार बिक्कू और हम पहुँच, Anupama Yadav को जो बाउंसर है वो लोग को पीटा गया, किसी का इधर फूला हुआ, किसी का इधर फूला हुआ।
हाँ। हाँ। मतलब बेरहमी तरीके से कलाकार को पीटा गया।
हाँ, सब बेचारा जान जान बचाने के लिए कोई भी भागता है, जान बचाने के लिए वो पहले वो लोग भाग गया।
कोई भी भागता है। हाँ हाँ।
Anupama Yadav अकेले थी और पहला बार देखे कि किसी लड़की के साथ कोई ऐसे कर सकता है।
अच्छा, Anupama Yadav का जो बयान आया। हाँ हाँ। अच्छा, क्या हुआ था दृश्य बताइएगा उस समय का।
और Anupama Yadav एक Anupama Yadav एक बात बोली कि उससे सबसे ज़्यादा दुख हमको है कि वो वो लोग अभद्रता करने वक्त बोल रहे थे भूमिहार है।
हाँ। हाँ। हाँ।
अरे भूमिहार हम हैं, पूरा भूमिहारों का गांव है।
हाँ। हाँ हाँ।
एक जो असली वाला भूमिहार है ना, किसी लड़की के साथ अभद्रता नहीं कर सकता, क्योंकि हम लोग बुद्धिजीवी कहे जाते हैं, शिक्षित कहे जाते हैं, हम लोग से समाज चलता है।
हाँ। हाँ, कभी गलत नहीं करेगा। हाँ हाँ। चलता है, हाँ।
हम लोग हम लोग जनसंख्या में भले कम हैं, लेकिन हम हम लोग के जो हमारे समाज के लोग हैं अच्छे अच्छे पद पे बैठे हुए हैं, आईएएस, आईपीएस, बड़े बड़े अधिकारी हैं हर जगह पे, चाहे कोई भी लाइन हो, कोई भी लाइन, डिफेंस लाइन में भी चले जाइए, हम लोग का जनसंख्या कम है, लेकिन हमारे गांव से पंद्रह को कम से कम पंद्रह अठारह को फोर्स में है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ, बड़े बड़े अधिकारी है। हाँ हाँ, कोई भी लाइन हो। हाँ हाँ। अच्छा, Anupama Yadav के द्वारा जब केस दर्ज कराया गया नवादा वारसलीगंज थानों में, क्या क्या मामला दर्ज हुआ था उनके साथ, घटनास्थल पे क्या क्या चीज हुआ था?
वही तो वही तो हम बता रहे हैं, वही तो हम बता रहे हैं।
हाँ हाँ।
जब हम वहाँ पे पहुँचे हैं तो देख रहे हैं Anupama Yadav रो रही है पूरा, हाँ, और लोगों को द्वारा गाली दिया जा रहा है, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ।
क्या कहें, भूमिहार के नाम पर कलंक है वो सब।
हाँ।
अगर बाभन है ना तो भूमिहार के नाम पर कलंक है वो सब, क्योंकि एक भूमिहार बोल रहे हैं एक लड़की के साथ वैसे नहीं कर सकता है।
हाँ। हाँ। नहीं कर सकता है, गलत नहीं कर सकता है।
अब हम और सिर्फ अब अब कह रहा है कि जो भूमिहार है, भूमिहार को बदनाम कर रहा है।
हाँ हाँ।
हम और बिक्कू भूमिहार नहीं थे, हैं?
हाँ, सही बात, सही बात। अच्छा, जब आप और बिक्कू गए तो फिर बिक्कू या आपके साथ भी कुछ हुआ?
उन लोग को जात पात से कोई मतलब नहीं है, उन लोग को जात पात से कोई मतलब नहीं है।
हाँ। हाँ, बस दबंगई दिखाना हुआ।
और हाँ, बस दबंगई दिखा रहा है।
हाँ।
और क्या बताएं कि हम जब हम वहाँ पहुँचे हैं तो हम और बिक्कू Anupama Yadav को गाड़ी में लेने के लिए, अब हम लोग हम दोनों Anupama Yadav में लटके हुए हैं तो लोगों का फाइट उट चल रहा है, समझ गए ना।
हाँ। हाँ। हाँ, आप आपको भी लगा।
अब अब लगबे नहीं करेगा भीड़ में, हैं?
हाँ हाँ, अब बिक्कू बिक्कू को भी लगा।
भीड़ में कौन किसको चीज। आप बता रहे पर्सनली नहीं मार रहा था हम लोगों को, लेकिन जैसे अनुपमा जी को गाड़ी में बंद किया ना तो मेरे सामने बिक्कू को कॉलर खींच के ले जाया जाता है भीड़ में, उसको पीटा जाता है, उसको पीटा जाता है।
अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा, उसको भी पीटा, शिव कुमार बिक्कू को भी।
हाँ, और उसके बाद हम गेट लगाए हैं, हम गेट लगाए हैं।
हाँ हाँ।
मेरे गांव के दस लड़के थे जो वहाँ के लोग भी इन लोग को पहचानते थे, क्योंकि ये हम लोग वहाँ पढ़े हैं वारसलीगंज में।
हाँ। हाँ। हाँ, सब क्षेत्र के लोग थे।
वो लोग वो लोग हाँ, उन लोग का भी मार्केट वारसलीगंज है, मेरा भी मार्केट वारसलीगंज है, लेकिन सबको चीन रहा था, चीन रहा था।
हाँ। हाँ। हाँ।
वहाँ पे से फिर बिक्कू भैया को हम छुड़वाए हैं, उसके बाद हम और बिक्कू भैया भागे हैं वहाँ से, समझ गए।
हाँ। हाँ। हाँ।
अनुपमा अनु, अनुपमा जी को गाड़ी में लॉक किए हैं और अनुपमा जी मुझे कॉल करके बोल रही हैं वहाँ।
हाँ।
उसके बाद क्या हुआ, रोड पे टेम्पू लगा दिया है, रोड पे कोई गाड़ी नहीं निकल पाए।
हाँ, मतलब कोई रोड से भाग ना सके।
मेरा गाड़ी फंसा हुआ है, बिक्कू भैया गाड़ी फंसा हुआ है, Anupama Yadav का गाड़ी फंसा हुआ है,
हाँ हाँ हाँ, मतलब समझ जाइए जानबूझ के एक साजिश किया गया और साजिश के तहत फंसा के दबंगई दिखाया गया।
समझ गए। और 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 मुझे और मुझे और मुझे अब बताइए, अब मुझे क्या करना चाहिए?
हाँ हाँ हाँ, अच्छा,
Anupama Yadav किसके कहने पे आई थी? मेरे कहने पे। आप आप अपने गांव में हमको ले जाइए, और कोई पीटे तो आप खड़ा नहीं रहिएगा।
हाँ, एकदम एकदम खड़ा रहेंगे, सम्मान करना पहली बात होती है।
अब अब Anupama Yadav मुझे कॉल करके रोक करके रो करके कह रही है, अमित तुम्हारे क्षेत्र के लोग ऐसे हैं, तुम्हारे जात के लोग ऐसे हैं।
हाँ हाँ, अच्छा, आपको कॉल करके बोल रहे हैं, रोके, हाँ सही बात, हाँ हाँ
कॉल करके रो के कह रही है, रो के कह रही है कि तुम्हारे ऐसे हैं, मेरा पैर से खून निकल, सही में उसका पैर में मोच आ गया था, नाखून से खून निकल रहा था, कपड़ा फटा हुआ था, मतलब आँख से मेरा आंसू आ गया यार कि हाँ मतलब पहले मेरा जिला को बदनाम, नवादा को बदनाम किया गया, वारिसलीगंज क्षेत्र को बदनाम किया गया, दूसरा बार भूमिहार समाज को बदनाम किया गया।
हाँ हाँ, देख के कि एक कलाकारों के साथ ऐसा हुआ। हाँ हाँ हाँ, अभी हमारे साथ अमित आशिक थे, देखे होंगे कि ये भावुक हो उठे, इसलिए भावुक हो उठे थे, हो, हो उठे हैं कि एक कलाकार के साथ ऐसा किया गया। अब हमारे सामने देख सकते हैं, बोलते बोलते इन्होंने रो पड़ा, इसलिए रो पड़ा कि भैया एक कलाकार का सम्मान करना हम सब कलाकारों का दायित्व बनता है और एक कलाकार के साथ इस प्रकार से करना कहीं ना कहीं गलत है, उचित नहीं है। हमारे साथ अमित आशिक थे जो कि सच्ची घटना को बता रहे थे कि आखिरकार चौदह तारीख को सुबह तीन बजे क्या हुआ था उस घटना स्थल पे। अच्छा, आप पे एक आरोप लगा था कि अमित आशिक पाँच हज़ार रुपया पैकेट से खींच लिया।
अब वही देखिए, अब हुआ क्या कि अब अनुपमा जी के साथ हम खड़ा होकर केस करवा दिए, क्योंकि मेरा फर्ज बनता है।
हाँ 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 हाँ
अगर कोई एक लड़का है वो भी भूमिहार और मर्द, तो उसका फर्ज बनता है कि किसी लड़की के साथ गलत हुआ है, वो किसी जात का हो, इंसाफ उसको मिलना चाहिए।
हाँ, इंसाफ मिलनी चाहिए, जांच होनी चाहिए।
और हम उनके साथ खड़ा है Anupama Yadav के साथ।
हाँ हाँ
पहला नंबर तो हम भी कलाकार, वो भी कलाकार।
हाँ हाँ हाँ, सही बात, सही बात, एकदम खड़ा होना उचित है।
दूसरा नंबर हम उनको बुलाए थे, तीसरा नंबर वो लड़की हैं। अगर बिक्कू के साथ ऐसा होता ना, बिक्कू के साथ ऐसा होता ना, तो हम मैनेज करवा देते कि बिक्कू भैया रहने दीजिए।
हाँ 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 हाँ
लेकिन किसी लड़की के साथ ऐसा हुआ है और रो रो के मुझे कह रही है कि अमित आज तुम आज के बाद तुम्हारे कहने पे मैं कहीं नहीं आऊँगी, ऐसा ऐसा बात क्यों नहीं बोलेगी वो?
हाँ, नहीं ये सरासर गलत है। हाँ हाँ, ऐसा बात बोला जा रहा है। हाँ हाँ, सही बात।
सही बात है कि उसको हम ही बुलाए थे। तो अब मैं उनके साथ खड़ा हुआ, अब बोले कि हमको केस करना है।
हाँ हाँ
अब मैं अगर भाग जाता तो क्या होता बताइए?
हाँ, क्या होता, सही बात है, लगता कि सारा कुछ अमित आशिक ही करवाए।
अनुपमा Anupama Yadav को क्या अनु, वो तो करवाने का नहीं करवाने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक मेरा दिल क्या गवाही देता कि मैं क्या सही किया हूँ क्या गलत किया हूँ।
हाँ हाँ, क्या देता है, गलत किया। हाँ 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 हाँ।
मैं उनके साथ खड़ा रहा। वो महिला थाना में केस किए, वारिसलीगंज थाना में केस किए, और महिला थाना के जो अधिकारी हैं बहुत अच्छी हैं, बहुत माय सहायता की।
अच्छा, तो आप लोग, आप लोग के ऊपर, आप, आप लोग के ऊपर जो S C S T act लगा।
वारिसलीगंज के सचिव जो रूपेश सर हैं बहुत सहायता किए। और वही कह रहे हैं ना, अब बताते हैं केस करवा दिए तो अब हम केस खड़ा खड़ा होकर करवाए तो अब अब वो लोग बचाव के चक्कर में कि केस मैनेज हो जाए, उस चक्कर में आ, क्या बोलते हैं, एक S C S T act किसी आ, वरुण पासवान के द्वारा आ, करवा दिया जाता है हमारे ऊपर और बिक्कू भैया के ऊपर और अनुपमा जी के ऊपर।
हाँ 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 हम्म, हाँ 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 हाँ, यानी वरुण पासवान के द्वारा S C S T act में फंसाया गया।
अब अच्छा बताइए, जिस जिस गांव में कलाकारों को सैकड़ों का, सैकड़ों की जनसंख्या में भीड़ रगेद रहा है, मार रहा है, गरिया रहा है, वो एगो लड़का किसी को मारने जाएगा, वो भी चुनेगा कि कौन दलित है।
हाँ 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 सही बात।
अब बताइए, आप मेरे गांव में आए हैं, बहुत सारा यहाँ पर बच्चा है, कौन कौन समाज का कौन जात का आप जानते हैं?
हाँ। किसी को किसी को पता नहीं, ऐसे जात कैसे पता कर लेंगे।
आए? और हम लोग जानने गए कि वो पासवान है जो इसी को मारना है हम लोग को।
हाँ। यानी जानबूझ के फंसाया गया।
बताइए, हम लोग जान बचा के भाग रहे थे। Anupama Yadav का सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है ना, महिला महिला थाना नवादा में लगा हुआ है, वासलीगंज थाना नवादा में लगा हुआ है, हॉस्पिटल वासलीगंज हॉस्पिटल में लगा हुआ है, पावापुरी हॉस्पिटल में लगा हुआ है, सारा जगह सीसीटीवी कैमरा को चेक किया जाए कि Anupama Yadav को गाड़ी से जब उतारा जा रहा था तो तीन तीन आदमी को पकड़ के पकड़ तीन आदमी पकड़ के उतारा जा रहा था उनको, किस हालत में थी।
हाँ। हाँ हाँ। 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 हाँ, किस हालत में थे? हाँ सही बात, मतलब बुरी तरीके से पीटा गया। हाँ?
हाँ, उसके बाद Anupama Yadav अनु, Anupama Yadav की तो Anupama Yadav की तो ए, कौन पासवान बोले, वरुण पासवान के वरुण पासवान के हाइड्रोसिल पे बार की।
हाँ। हाँ, बोले कि पैर से बाहर किया।
अरे भाई, जहाँ पे सैकड़ों लोग किसी चार पांच कला, हम हम लोग कितना जनसंख्या में थे, ज़्यादा से ज़्यादा पूरा कलाकार मिला के पंद्रह जनसंख्या थे, पंद्रह को सैकड़ों लोग मुखिया के द्वारा उस्काए गए लोगों ने जो हम लोग पे जब हम लोग पे आक्रमण किया, आक्रमण ही कह सकते हैं उसको, जब हम लोग पे मतलब बद्दा गाली दे रहा है, दबंगई दिखाया, तो हम लोग अपना जान लगा के भागेंगे कि हम लोग लड़ाई करेंगे।
हाँ। हाँ। हाँ सही बात। पंद्रह गो थे और गांव में सैकड़ों लोग थे। हाँ। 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 हाँ हाँ सही बात। दबंगई दिखाया। हाँ।
बताइए, कोई मेरा गांव में आकर दबंगई दिखा सकता है?
सही बात सही बात। हाँ नहीं नहीं गांव में किसी को दिखाएगा।
आप मेरा आप मेरा गांव में आए हैं, आप आप चार अब हम अभी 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 हम अभी हम चाहें कि पचास गो के बुला के आपको मारें, तो आप यहाँ पे चुनिएगा कि कौन दलित लड़का है उसको मारे।
हाँ हाँ। अब सही बात, हम दो हम हाँ। अरे हाँ। कौन दलित एकदम सही बात, सही पहचान ही नहीं पाएंगे कौन क्या कर रहा है।
वो तो वो तो वो लोग तो पहले खुदे खुदे झूठ बोल रहा है।
हाँ।
मुखिया जी के द्वारा इंटरव्यू में बोला जाता है कि चार बाउंसर था, और वो जो लड़का जो इंटरव्यू दे रहा है, जो हम लोग पे S C S T case किया है, वो बोल रहा है कि जो बीस बाउंसर था।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा एक चीज़ बताइएगा।
और दूसरा बात, S C S C S T अधिकार जो है, जो अथी है, एक्ट लगता है, उसका गलत उपयोग हो रहा है और दुरुपयोग हो रहा है, और इसका जांच किया जाए।
हाँ हाँ। हाँ। एक्ट जो लगता है। हाँ। अच्छा दुरुपयोग। हाँ। हाँ।
बाबा साहेब जो संविधान के रचयिता थे, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, वो इसलिए इस एक्ट को लाए थे कि जो भी गरीब है, शोषित है, वंचित है, दलित के साथ अगर अन्याय हो, उसका जाति सूचक नाम लेके गाली दिया जाए, वो इस एक्ट के तहत कानून से इंसाफ उसको मिल सकता है।
हाँ। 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 मिल सकता है, सही बात।
लेकिन आज तो इसका गलत उपयोग हो रहा है, और किसी के कहने पे आके किसी के कहने पे आके वो भाई कुछ लोभ में किसी के कहने पे आके हम लोगों को फंसा रहे हैं, जानबूझ के फंसा रहे हैं।
दुरुपयोग किया गया। हाँ। चलिए लास्ट में हाँ हाँ। हाँ। हाँ जानबूझ के फंसाया जा रहा है। अच्छा क्या लगता है एक बार अमित हाँ हाँ।
और और उनके द्वारा कहा, एक बात उनके द्वारा कहा जाता है कि मैं उनका पाँच हज़ार रुपया पैकेट से निकाल लिया।
हाँ।
अरे भैया, अगर बोलता है पचास हज़ार तो कोई मानबो करतो, पाँच हज़ार रुपया मतलब हमारा औकात यही रह गया पाँच हज़ार।
पैकेट से छीन ले आओ। हाँ। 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 हाँ।
एक सेकेंड देखिए, एक सेकेंड, उस गांव में मुझे जब बुक किया जाता है तो मेरा मांग एक लाख बीस हज़ार होता है, लेकिन बड़े भैया अंशुमान भैया, अंशुमान शर्मा, अनु भैया जो नवादा में चर्चित हैं, अनु भैया न्यू एरिया में रहते हैं, उनका घर यहीं बलियारी है, यही विधानसभा में है।
क्या कुछ है आपके पास क्या? अच्छा अच्छा। हाँ अनु भैया। हाँ। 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 हाँ हाँ।
उनके द्वारा फ़ोन आता है कि बाबू थोड़ा कर लो, जो अपने जान पहचान के लोग हैं, हम दिखाते हैं।
हाँ क्या है दिखाइएगा कैमरे पे एक बार दिखाइएगा।
इक्कीस हज़ार मुझे, इकहत्तर हज़ार में बात मेरा फाइनल होता है, इक्कीस हज़ार मुझे भेजा जाता है और तीस हज़ार रुपया मुझे उस दिन भेजा जाता है, तीस हज़ार भेजा जाता है।
हाँ। हाँ। दिखाइएगा एक बार कैमरा पे दिखाइएगा।
फिर हम बोलते हैं कि बीस और डालिए, मैसेज हम किए बीस और डालिए, तो उनका होता है कि भाई अभी तक भाई अभी तो नहीं है, एक भी रुपया चंदा कर रहे हैं और भी, ठीक ना, चंदा कर रहे हैं, अभी तो नहीं है एक भी रुपया, लेकिन चंदा कर रहे हैं।
हाँ। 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 सही बात। हाँ।
इस बात सुन के मुझे सिहर गया।
हाँ।
हम बोले कि ठीक है भैया रहने दीजिए, हम बोले हम भैया ठीक है रहने दीजिए, वहाँ पे आ रहे हैं, अगर हो जाएगा दो दे, दे दीजिएगा, नहीं दीजिएगा तो मैं एक दो दिन हम लोग किसी से बतिया लेते हैं ना, तो अब लगाव हो जाता है।
हाँ। लगा कि क्षेत्र का आदमी है। हाँ। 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 सही बात। तो लगाव हो जाता है। हाँ।
और लोगों के दिमाग में क्या रहता है, हम लोग कलाकार लड़ाई करने के लिए हैं।
अच्छा, आपके अमित भाई, आपके ऊपर जो एस सी एस टी एक्ट लगा है, वरुण पासवान के द्वारा लगाया गया है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं आपको साजिश के तहत फंसाने का प्रयास किया गया है, ठीक है ना।
हम्म।
बताइएगा तमाम जो नवादा जिला के बड़े अधिकारी हैं उनसे आपका क्या अपील और मांग रहेगा?
बस कि उसको अच्छे से जांच कीजिए और जो सही है सही को सही, सत हम जानते हैं कि सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं हो सकता है, और हम लोग सत्य हैं, इस बात का हम लोग का घमंड है।
हाँ हाँ हाँ। वाह, चलिए। तो और, और अगर आप सत्य हैं तो मैं कैमरे के माध्यम से कहना चाहूँगा कि सारे बिहार वासी, सारे जिला वासी आपके और आपके कलाकारों के साथ साथ हैं और साथ खड़ा रहेंगे। इसलिए नहीं भावुक होना है और नहीं कुछ करना है, आप हिम्मत बनाए रखिए और आपके साथ सारे लोग नवादा जिला वासी और सारे लोग साथ हैं। इसलिए साथ है कि आप एक कलाकार हैं और लोगों का एंटरटेन करते हैं, गांव में जाते हैं, लोगों का दिल जीतते हैं, प्यार करते हैं। तो तमाम जो बड़े अधिकारी हैं उनसे भी एक बार विनती करूंगा कि उचित जांच होना चाहिए और ऐसे कलाकारों को जो निर्दोष है, जिनको कि वरुण पासवान के द्वारा एस सी एस टी झूठा एक्ट लगा के फंसाया जा रहा है, एक बार उचित जाँच होनी चाहिए, उसके बाद कार्रवाई होना चाहिए, उचित जांच के बाद कार्रवाई होना चाहिए। क्या?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। यस, और खुद वो लोग जो जो भी हैं अधिकारी लोग हैं, वो खुद खुद वो लोग जांच करेंगे, क्योंकि S C S C S T act का गलत उपयोग नहीं होना चाहिए और ये गलत बात है।
चलिए। हाँ। हाँ हाँ। खुद इस चीज़ को समझ जाएंगे, नहीं होना चाहिए।
इससे तो फिर कानून से लोगों का भरोसा उठ जाएगा और फिर इस नियम को मानने वाले कितने लोग रह जाएंगे बताइए।
सही बात। चलिए, टेंशन नहीं लेना है, हिम्मत आप बनाए रखिए और टाइट रहिए।
और इसमें इसमें क्या है कि दलितों के साथ भी बुरा होगा, कोई विश्वास नहीं करेगा।
हाँ। हाँ सही बात, कोई विश्वास नहीं करेगा। सही बात, सही बात है।
अगर ये झूठ में आरोप लगा रहा है, अगर उनके साथ बिहान सही में होगा तो लोग विश्वास नहीं करेगा, भरोसा उठ जाएगा।
हाँ। हाँ। विश्वास कानून पर से भरोसा उठ जाएगा। चलिए, तमाम अधिकारी इस वीडियो को संज्ञान में लेने के बाद जांच का विषय बनता है, जांच किया जाए। हमारे साथ अमित आशिक थे, क्या मामला था खुलकर बता दिए और बाकी इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा। कैमरामैन सुमित के साथ मैं सनी कुमार, जय हिंद।